Hello and welcome students to Mannu Ka Gyan और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं the accidental tourist. इस चैप्टर के अंदर हम लोग एक ऐसे पर्सन की बात करने वाले हैं जिसे ट्रैवल करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है और वो इतनी गड़बड़े कर देता है जब भी वो कहीं पे ट्रैवल करने के लिए जाता है। तो चलिए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। तो ऑथर बताना स्टार्ट करते हैं कि ये जो दुनिया है इसके अंदर रहना बहुत मुश्किल है, लेकिन ऑथर जैसे पर्सन के लिए रहना और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि वो उन हर चीज़ को, किसी भी चीज़ को भूल जाया करते थे। उनके अंदर भूलने की बहुत बुरी बीमारी थी। अगर वो होटल के अंदर रहा करते थे तो वो होटल का नंबर, रूम नंबर भूल जाया करते थे। अगर वो सिनेमा के अंदर जाया करते थे तो उन्हें टॉयलेट ढूंढने में बहुत प्रॉब्लम होती थी, अपनी सीट ढूंढने में बहुत प्रॉब्लम होती थी। तो इतनी सारी प्रॉब्लम्स ऑथर को फेस करनी पड़ती थी। किस वजह से? क्योंकि वो चीज़ों को भूल जाया करते थे। यहीं पर बात हो रही है, ऑथर अपनी फैमिली के साथ एक ट्रिप प्लान करते हैं इंग्लैंड में ट्रैवल करने की। वो लोग जा रहे होते हैं बॉस्टन से इंग्लैंड की तरफ और उनके सारे फैमिली मेम्बर्स होते हैं, उनकी वाइफ होती है और उनके बच्चे होते हैं। तो ऑथर जो ट्रैवलिंग का इंसिडेंट होता है, ऑथर का जो मेन हम लोग पढ़ने वाले हैं इस स्टोरी के अंदर, जो ऑथर होते हैं उन्हें ट्रैवल करने में बहुत ज़्यादा इनकन्वीनियंस होता है, बहुत ज़्यादा वो गड़बड़े करते हैं जब भी वो कहीं पे ट्रैवल करने के लिए जाते हैं। तो ऐसा ही अभी भी होने वाला है, हम लोग समझते हैं क्या-क्या बताया गया है इसके अंदर। ऑथर जैसे ही वहाँ पर पहुँचते हैं एयरपोर्ट के ऊपर, तो चेक इन करते टाइम जब वो अपने बैग को खोलने की कोशिश करते हैं तो उसकी जिप क्या होती है, जाम हुई पड़ी होती है। तो वो पूरी दम लगाकर उस बैग को खोल ही लेते हैं, पूरी ताकत लगा देते हैं और उस जैसे ही वो जिप ओपन होती है वहाँ से उनका जो टमेको, मैगजीन, पासपोर्ट, पैसे, वो सब बिखर जाता है वहाँ पर। और उनकी जो उंगली होती है उसके अंदर भी चोट लग जाती है और उससे खून निकलने लग जाता है। वो जो भी उनका सामान बिखरा हुआ होता है उसकी तरफ बड़े सरप्राइज से देखते हैं और उनकी जो उंगली होती है उसकी तरफ भी वो देखते हैं बड़े दुख से, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा खून निकल रहा होता है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा गहरी चोट होती है। ऑथर जो होते हैं, ऑथर के साथ एक बारी ऐसा भी इंसिडेंट होता है जिसको सुनकर आप लोगों को बहुत ज़्यादा हंसी आने वाली है। एक ये इंसिडेंट बता रहे हैं ऑथर के, जब वो कहीं पे ट्रैवल कर रहे थे तो वो नीचे झुकते हैं अपना शूलेस टाई करने के लिए अपनी सीट, सीट पे बैठे बैठे। तो क्या होता है कि जो आगे वाले उनके पैसेंजर बैठा होता है आगे वाली सीट पे, वो अचानक से अपनी सीट को पीछे कर लेता है, तो ऑथर नीचे के नीचे दब जाता है उनका सर जब वो अपने शूलेस को टाई कर रहे होते हैं। तो ये भी एक उन्होंने इंसिडेंट बताया है। इसी के साथ हम लोग एक और किस्से की बात कर लेते हैं। तो ये किस्सा होता है जब वो एक फेलो पैसेंजर, जो लेडी पैसेंजर होती है, उसके साथ ट्रैवल कर रहे होते हैं और क्या होता है जब वो कोई भी कोल्ड ड्रिंक लेते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक लेते हैं, तो एक बार ही उसकी गोद में गिरा देते हैं और दोबारा भी उसकी गोद में गिरा देते हैं, बार बार उसकी मतलब उसके ऊपर गिराते रहते हैं वो कोल्ड ड्रिंक को। तो मतलब पता नहीं क्या था उनके साथ, कितने इतने स्लिपरी हैंड थे उनके। लेकिन ये जो थे ये उनके सबसे वर्स्ट एक्सपीरियंस नहीं थे।
एक तो इतना गंदा और इतना भयानक उनके साथ एक्सपीरियंस हुआ था कि आप लोग मतलब सुन सुन कर इतना ज़्यादा हंसेंगे, बहुत ज़्यादा। क्या हुआ था कि एक एक बार है ना वो अपने थॉट्स लिख रहे थे प्लेन के अंदर ट्रैवल करते टाइम अपनी डायरी में, तो वो कुछ देर के लिए पेन को अपने मुंह के अंदर पकड़ते हैं और फिर वो जो साथ वाली उनके एक लेडी बैठी होती है उसके साथ भी बात करने लग जाते हैं, जो भी कुछ भी चीज़ें होती हैं डिस्कस करते हैं। फिर थोड़ी देर में जब वो वॉशरूम के अंदर पहुंचते हैं और वो जब अपनी शक्ल को मिरर के अंदर देखते हैं, अपनी आप को जब वो शीशे के अंदर देखते हैं, तब उनको दिखता है कि उनका पूरा मुंह ब्लू कलर का हो चुका है। अब तब उनको याद होता है, रियलाइज़ करते हैं वो कि जो उनका मुंह ब्लू कलर का लग रहा है वो इस वजह से लग रहा है क्योंकि जो वो पेन था वो उनके माउथ के अंदर लीक कर गया होगा जब उन्होंने उसको अपने मुंह के अंदर डाला था। तो एक ये भी इंसिडेंट बताया हुआ है ऑथर ने यहाँ पर। ऑथर का एक बहुत बड़ा सपना होता है, जो उनके लाइट कलर के कपड़े हैं, जो जल्दी गंदे हो जाते हैं कपड़े, उनको वो पहनकर जाएं कभी ऑफिस में या फिर कहीं पर भी ट्रैवल करने और वो गंदे ना हो शाम तक। ये सपना उनका हालांकि कभी भी पूरा नहीं हो पाता। अब थोड़ी ही देर में वो लोग ये देखते हैं कि प्लेन के अंदर लंच सर्व होने लग जाता है। उनकी वाइफ बच्चों को बोल देती हैं कि बच्चों बच्चों तुम्हारे पापा खाना खाने वाले हैं, ओपन द लंच बॉक्स. ये सारी चीज़ें सुनकर ऑथर समझ जाते हैं कि अरे ये मेरी तरफ सिग्नल कर रहे हैं कि अब मैं कुछ ना कुछ गड़बड़ करने वाला हूँ। हालांकि ऑथर कभी भी जब वो अपने बच्चों के साथ ट्रैवल कर रहे होते हैं तभी खाना खाते हैं, नहीं तो वो कभी भी खाना नहीं खाते फ्लाइट्स के अंदर, और ना ही कोई कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीते, ना ही वो पेन को अपने माउथ के आसपास घुमाते, वो बिल्कुल चुपचाप शांत होकर बैठे रहते हैं। कोशिश करते हैं कि जो भी उनके हैंड की मूवमेंट है उनको भी वो ज़्यादा इधर उधर अपने हाथों को हिलाए डुलाए ना। तो स्टोरी को आगे कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूं कि फ्लायर माइल्स क्या चीज़ होती हैं। उससे पहले आप लोग हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दें। तो फ्लायर माइल्स स्टूडेंट होती हैं जैसे जो पैसेंजर्स कॉमनली ट्रैवल करते रहते हैं एयरप्लेन के थ्रू एक जगह से दूसरी जगह बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, उनको एक स्पेशल टाइप का ऑफर या फिर आप समझ सकते हैं डिस्काउंट दिया जाता है जिसकी, जिसका वो फ़ायदा उठा सकते हैं। तो यहाँ पर ऑथर अपने बारे में बता रहे हैं, वो फ्लाई तो बहुत करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, लेकिन जो वो फ्लायर माइल्स होते हैं वो उनको रजिस्टर नहीं करवा पाते। क्यों नहीं करवा पाते? या तो वो कभी भूल जाते हैं या फिर कोई ना कोई उनसे मिस्टेक हो जाती है। एक ऐसा ही इंसिडेंट ऑथर ने बताया है जिसके अंदर वो जब जाते हैं क्लर्क के पास अपना रजिस्टर करवाने के लिए अपने कार्ड के ऊपर अपने फ्लायर माइल्स को, तो उनको क्लर्क बताता है कि जो टिकट है वो बी ब्रेसन के नाम से है और जो उनका कार्ड है वो है डब्ल्यू ब्रेसन के नाम से, तो इस वजह से वो रजिस्टर नहीं कर सकते। वो उसको पूरी कहानी बताने की कोशिश करते हैं कि बिल और विलियम एक ही है, इसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन वो एग्री नहीं करते। यहीं पर ऑथर ये भी सोचने लग जाते हैं कि अच्छा ही हुआ कि उन्होंने जो उनके फ्लाइंग माइल्स थे उन्हें, उन्हें मतलब एग्री नहीं करा, नहीं तो वो बाली की तरफ जाते फर्स्ट क्लास के अंदर, तो उन्हें एक चीज़ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ती, वो ये थी कि वो कुछ भी नहीं खा पाते और ना ही कुछ पी पाते ट्रैवल करते टाइम, क्योंकि जब भी वो कुछ खाया करते थे या कुछ पिया करते थे तो कुछ ना कुछ गड़बड़ कर देते थे। तो इस वजह से वो थैंकफुल ही होते हैं कि चलो कोई बात नहीं, अच्छा ही हुआ कि मेरे को फ्लाइंग माइल्स का डिस्काउंट ऑफर नहीं मिला। तो यहीं पे खत्म होता है स्टूडेंट्स ये चैप्टर। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और एक और चीज स्टूडेंट्स, वीडियो को एंड करने से पहले आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो ये वीडियोस तो देखते हैं, उन्हें पसंद भी आती हैं और उन्हें अच्छा भी लगता है मेरे समझाने का तरीका, लेकिन ना ही वो कमेंट करते हैं, ना ही वीडियो को लाइक करते हैं, ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। ये मैं देखता हूँ अपने एनालिटिक्स के अंदर। तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, इससे मोटिवेशन मिलेगी मेरे को और वीडियोस बनाने की।